सो वेलकम गाइस, हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं अपना लेसन फोर। ये हमारा डेटाबेस का लास्ट लेसन होगा और जो हमारी beginner क्लासेस हैं उसका भी क्या है गाइस, लास्ट अपना कोडिंग वाला पार्ट है। अब इसके बाद हम क्या शुरू करेंगे, जब हमारा ये वाला लेसन कंप्लीट हो जाएगा अपना intermediate वाला कोर्स शुरू करेंगे। तो गाइस इस वाले लेसन में एक पहले ओवरव्यू बता देता हूँ आपको हम यूज़ क्या करेंगे। इसमें बेसिकली गाइस हमें कर्सर लोडर यूज़ करना है। कर्सर लोडर बेसिकली गाइस क्यों यूज़ करेंगे हम, बैकग्राउंड डेटा लोड करने के लिए यूज़ करेंगे। किसके थ्रू, बैकग्राउंड थ्रेड के थ्रू। गाइस हमने जो हमारा अर्थक्वेक वाला ऐप था उसमें हमने लोडर्स ऑलरेडी क्या समझ चुके हैं कि हम लोडर्स यूज़ क्यों करते हैं, ताकि जो हमारा मेन थ्रेड होता है उस पर लोड थोड़ा सा कम पड़े और जो हमारे बैकग्राउंड में जो कुछ थ्रेड रन हो रहे हैं वो किस में रन हो, बैकग्राउंड में रन हो, ना कि हमारे मेन वाले थ्रेड में, जिससे हमारा जो ऐप है, जैसे अगर आप देखोगे जो अपना एक लॉग कैट होती है गाइस, जब भी आप अपना एमुलेटर रन करोगे तो हमेशा एक एरर हमेशा होती है, main thread is working too much या too much processes on the main thread. तो वो इसीलिए आता है क्योंकि हम बैकग्राउंड थ्रेड में कोई चीज़ नहीं कर रहे और इसके लिए क्या यूज़ करते हैं, लोडर्स यूज़ करते हैं। तो गाइस अब थोड़ा सा इसकी क्या देख लेते हैं, लोडर्स का दोबारा देख लेते हैं कि हमें इम्प्लीमेंट कैसे करने हैं एंड पूरा ये वाला जो लेसन होगा वो इसी पे होगा कि कैसे जो हमारी फंक्शनैलिटी है, जो पहले हम फ्रंट पे काम कर रहे थे अब हमें किसमें करना है, बैक में करना है। एंड जिसने गाइस लोडर्स के बारे में नहीं पता वो एक बार बैक में जाके जो अर्थक्वेक वाला है वो ज़रूर देखना गाइस, क्योंकि उसमें बहुत डिटेल में लोडर्स की वर्किंग कैसे वर्क करता है, क्यों ज़रूरत होती है एंड क्या उसकी फंक्शनैलिटी है। ओके, बैकग्राउंड वर्किंग के लिए बहुत ज़रूरी है गाइस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो अब शुरू करते हैं गाइस अपना लास्ट लेसन। तो गाइस जो हमारा लेसन था अभी तक हमारा ऐप कैसा दिख रहा था कि हमारा सिंपल यहाँ पे दिखा रहा था the pet contains four table, ID, name, gender, और यहाँ पे लाइन से हमारा ये आ रहा था, राइट। ये वाला जो हमारा Layout है बहुत बैकवर्ड था। सिर्फ मैंने आपको इसलिए बताया था, हमने डिजाइन क्यों करा था ताकि हम एक कॉन्सेप्ट समझ सकें कि कैसे पेट प्रोवाइडर के थ्रू हमें डेटा क्या करना है, फेच करना है, उसे डिस्प्ले करना है, अलग-अलग उसमें जो मेथड्स हैं जो हमारे यूज होते हैं उसको कैसे हम डिफाइन करेंगे। तो इसमें गाइस ये तो हमारा जो पहले का Layout था, अब हमें कैसा Layout चाहिए इसकी जब हमारा लेसन फोर कंप्लीट हो जाएगा तो हमारा कुछ ऐसा दिखेगा Layout, राइट। तो अगर आप देख सकते हो तो गाइस ये कौन सा व्यू है, हमारा लिस्ट व्यू है। तो हमें जो हमारा ऐप है उस पर हमें क्या अप्लाई करना है, लिस्ट व्यू अप्लाई करना है। और लिस्ट व्यू अप्लाई करने के बाद हमारा जो ऐप है वो कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें सिर्फ हमें दो चीजें दिखेंगी। यहाँ पे जो यूजलेस चीजें थी हमें वो नहीं दिखेंगी गाइस। यहाँ पे हमें दिखेगा पेट का नेम और उसकी ब्रीड, और क्योंकि गाइस यही चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है तो फिलहाल हम क्या डिस्प्ले करवाएंगे, ये डिस्प्ले करवाएंगे, राइट। और एक चीज और गाइस, जो हमारा पुराना वाला ऐप था उसमें जितना भी ये टेक्स्ट व्यू आ रहा था ये क्या था, सिंगल टेक्स्ट व्यू था। सिंगल टेक्स्ट व्यू में हम स्पेस दे दे के प्रिंट करवा रहे थे, राइट। जबकि ये क्या है, सिंपल टेक्स्ट व्यू नहीं है, ये कौन सा है, एक लिस्ट व्यू है। अब गाइस जिन लोगों को list view and text view क्या डिफरेंस है, क्यों अलग है दोनों में, जिनको नहीं पता तो गाइस वो पुराने वाले जो हमारे ऐप्स हैं जिन्होंने मिस कर दिया है तो उनको यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम होगी ये चीज़ समझने में कि दोनों में डिफरेंस क्या है। क्योंकि गाइस मीवॉक ऐप से मैंने ये बताना शुरू करा है कि कैसे हम लिस्ट व्यू को क्या कर सकते हैं, अडेप्टर के थ्रू दिखा सकते हैं। तो एक थोड़ा सा यहाँ पे क्या कर लेंगे, हम रिव्यू ले लेंगे दोबारा से। मैं दोबारा से थोड़ा सा ऊपर ऊपर की एक्सप्लेनेशन कर देता हूँ गाइस कि एटलीस्ट जिन लोगों को थोड़ा सा क्या आप थोड़ा सा भूल गए होगे तो एक क्या हो जाएगा, रिफ्रेश हो जाएगा आप लोगों का। तो गाइस जो हमारा अभी तक हम फंक्शनैलिटी कर रहे थे वो क्या कर रहे थे कि हमारा अगर हमें डिस्प्ले करवाना था, राइट, क्योंकि गाइस अभी हमें सिंपल, अभी क्या कह रहा हूँ मैं कि लिस्ट व्यू में हमें डिस्प्ले करवाना है, किसकी हेल्प से, कर्सर लोडर की हेल्प से। तो गाइस अभी उसी पे फोकस करेंगे। तो अभी तक जो हमारा बेसिकली काम क्या हो रहा था कि जैसे अगर मुझे क्वेरी होना था तो क्वेरी के एक तो पैरामीटर्स दे दिए क्वेरी मेथड के थ्रू, राइट, और ये क्वेरी कहाँ जा रही थी, हमारी एक्टिविटी से होके कंटेंट रिजॉल्वर से होते हुए किस पे जा रही थी, पेट रिजॉल्वर पेट प्रोवाइडर पे जा रही थी। पेट प्रोवाइडर से जो हमारा यूआरआई मैचर था वो मैच कर रहा था किसमें, क्वेरी टेबल में, और जो क्वेरी टेबल थी वो कोई ऑपरेशन परफॉर्म कर रही थी जो क्वेरी मेथड के लिए हमें ऑलरेडी क्या कर रखा है, हमने डिफाइन कर रखा था। वो मेथड डिफाइन करने के बाद हमारी जो इंफॉर्मेशन थी वो रिटर्न जा रही थी, किसमें जा रही थी इस कर्सर में जा रही थी, और कर्सर दोबारा से पेट प्रोवाइडर कंटेंट रिजॉल्वर से होता हुआ किसमें जा रहा था, दोबारा हमारी कैटलॉग एक्टिविटी में जा रहा था, किसके थ्रू, कंटेंट रिजॉल्वर के थ्रू। और ये क्या किसमें जो डेटा शो हो रहा था वो किसमें हो रहा था गाइस, हमारा कैटलॉग एक्टिविटी में शो हो रहा था। तो ये तो हो गया गाइस जहां तक अभी तक हमारी जो वर्किंग थी, राइट, कि जो हम क्वेरी मेथड वर्क कर रहे थे किसकी हेल्प से, कैटलॉग एक्टिविटी की हेल्प से क्या डेटाबेस एक्सेस करने में। अब गाइस हमें वर्क करना है कि कैसे हम डेटाबेस एक्सेस कर सकते हैं कर्सर लोडर की हेल्प से, किसमें, बैकग्राउंड में। तो हमारा एम ये है। तो इसे करने के लिए हम क्या यूज करेंगे गाइस, लिस्ट व्यू यूज करनी है, क्योंकि अब मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था हमें ऐसे डेटा डिस्प्ले नहीं करवाना, हमें किसमें डिस्प्ले करवाना है, लिस्ट व्यू में डेटा डिस्प्ले करवाना है ताकि थोड़ा सा नीट लगे। तो इसके लिए गाइस हमने ऑलरेडी हमने पुराने वाले ऐप्स में देख चुके हैं कि लिस्ट व्यू को कौन हैंडल करता है, इसकी जो पूरी प्रोसेसिंग करता है वो कौन होता है, एक अडेप्टर होता है। ये चीज़ बहुत डिटेल में हम डिस्कस कर चुके हैं कि लिस्ट व्यू के जितने भी व्यूज होते हैं वो कौन हैंडल करता है, हमारा अडेप्टर करता है। अब अगर गाइज आपको याद हो जो हमारे ये लुटी वन ओनिको जितने भी क्या थे हमारे ये नंबर्स उसमें एक्टिविटी में जितने भी ये दिखा रहे थे, राइट, ये क्या था, एक लिस्ट व्यू था। एंड इस पे क्लिक के लिए भी हमने अलग अलग फंक्शनैलिटी लगाई थी एंड सारी हमने इस पे फंक्शनैलिटी वर्क करी थी, राइट। तो यहाँ पे लिस्ट व्यू किसके हेल्प से चल रहा था, अडेप्टर व्यू के। तो यहाँ पे अडेप्टर सारे इसको हैंडल कर रहा था, किसको, लिस्ट व्यू को। अब अगर हम इसको थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएगा इस एक बार दोबारा याद कर लें कि क्या चीज़ थी, तो वर्क कैसे कर रही थी कि हमारा एक तो लिस्ट व्यू था, एक वर्ड अडेप्टर था, और उस वाले ऐप में हमारे किसमें, मीवॉक वाले ऐप में गाइस बेसिकली वर्क क्या कर रहा था कि जो हमारी लिस्ट व्यू थी अगर हमें उसमें कोई डेटा डिस्प्ले करवाना था, राइट, तो हमारा वर्ड अडेप्टर एक लिस्ट ऑफ वर्ड्स रख रहा था जिसमें हमारे क्या, हमारे लिस्ट व्यू के क्या थे, इंस्ट्रक्शंस थे कि कैसे दिखाना है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारा लिस्ट व्यू क्या रिक्वेस्ट कर रहा था, किससे, वर्ड अडेप्टर से रिक्वेस्ट कर रहा था कि जो जीरो पोजीशन पे, किस पे, जीरो पोजीशन पे लिस्ट ऑफ वर्ड्स में जो वर्ड स्टोर है वो मुझे दिखा दो। अब जो वर्ड अडेप्टर था वो उसे प्रोसेस कर रहा था कि ओके जीरो पे क्या है और उसे कैसे डिस्प्ले करवाना है। और बेसिकली वो इंफॉर्मेशन कैसे जा रही थी, हमारे ऐप में चली जा रही थी, किसके थ्रू, वर्ड अडेप्टर के थ्रू। कि जो जीरो इंडेक्स पे जो वैल्यू थी वो उसे लिस्ट व्यू रिक्वेस्ट कर रहा था, वर्ड अडेप्टर उसे प्रोसेस कर रहा था, क्योंकि ऑलरेडी इसमें क्या गाइस हमारे इंस्ट्रक्शंस गिवन थे कि लिस्ट व्यू में हमें कैसे शो करना है। अब जैसे लिस्ट व्यू ने गाइस ऑलरेडी हमारा जो जीरो पोजीशन पे थी उसकी वैल्यू फेच कर ली थी, राइट। अब इसने फिर रिक्वेस्ट करी, फर्स्ट पोजीशन पे रिक्वेस्ट करने के बाद इसने कहा ओके अब फर्स्ट पोजीशन पे जीरो पोजीशन वाला फेच कर चुका था ये, अब इसने क्या कहा फर्स्ट पोजीशन पे जो है वो मुझे दे दो। वर्ड अडेप्टर ने फिर से क्या रिक्वेस्ट प्रोसेस करी एंड दोबारा से प्रोसेस करने के बाद कहा अच्छा ये लो, एंड फिर से क्या लोड हो गया किसमें, हमारे लिस्ट व्यू में। तो ये क्या थी गाइस, वर्किंग थी जो हमारे वर्ड अडेप्टर की थी। अब इसके बाद एक ऐसी करते करते गाइस ये पूरा प्रोसेस चला होगा और ये क्या हो गया था, हमारी एक्टिव, एक्टिविटी पॉपुलेट हो गई थी। किससे, व्यूज से। कौन से व्यूज से, लिस्ट व्यू से। किसके थ्रू, वर्ड अडेप्टर के थ्रू। और वर्ड अडेप्टर में कहाँ से वर्ड्स आए थे गाइस, लिस्ट ऑफ वर्ड्स से, जो हमारे वर्ड्स यहाँ पे स्टोर हो रहे थे। और उसके साथ हमारे एक इंस्ट्रक्शंस गिवन थे कि कैसे वर्ड अडेप्टर को हैंडल करना है, क्या लिस्ट ऑफ वर्ड्स, किसके लिए, लिस्ट व्यू के लिए। और इसका भी गाइस हमने देखा था कि हम यूज क्यों कर रहे थे, यहाँ पे हमने लीनियर Layout सिंपल क्यों यूज नहीं करा था, इंस्टेड हमने क्या यूज करा था guys, list view and adapter use करा था। तो मैंने आपको ये बात भी हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके थे, जो हमारा लीनियर Layout था वो क्या लेता है, बहुत मेमोरी लेता है गाइस, क्योंकि बहुत एक साथ अगर लीनियर Layout में आप कोई थाउजेंड टेक्स्ट डिस्प्ले करोगे, राइट, तो बेसिकली वो सारी क्या मेमोरी की प्रोसेसिंग में होगा, चाहे आप उसे ऊपर करो, स्क्रॉल करो, नीचे करो, चाहे आप उसे व्यू कर रहे हो उस टाइम पे या नहीं, वो फिर भी क्या लेगा, मेमोरी की स्पेस लेगा किसको, लोड होने के लिए। जबकि जो हमारे लिस्ट व्यू एंड अडेप्टर थे तो वो क्या होता है गाइस, रिसाइकल व्यू यूज करते हैं, राइट, रिसाइकलिंग, रिसाइकलिंग करते हैं किसके, व्यूज की। जब आप उसे ऊपर करते हो तो वो बेसिकली व्यू किसमें चला जाता है, रिसाइकल, रिसाइकलिंग व्यू में चला जाता है, तो वो मेमोरी होल्ड नहीं कर रहा होता। तो इसलिए हम जब भी हमें कोई लिस्ट शो करनी होती है हम हमेशा लिस्ट व्यू एंड अडेप्टर का यूज करते हैं क्या, डिस्प्ले करवाने के लिए। तो इसके हमारे पास बेनिफिट्स होते हैं। एक तो हम ये क्या यूज करता है, रिसाइकल करता है और रीयूज करता है व्यूज को, कम व्यूज क्रिएट होते हैं और कम मेमोरी उससे यूज होती है गाइस। अब जो हमारा अडेप्टर था बेसिकली वो किस किस उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उसकी कि एक लिस्ट व्यू आइटम का क्या बनाए, व्यू बनाए डेटा सोर्स पे एक इंडिविजुअल आइटम के लिए एक एक करके, राइट। तो गाइस जो हमारा क्या था, जो मीवॉक वाला ऐप था उसमें हमने एरे लिस्ट में क्या स्टोर करे थे, जो डेटा सोर्स था, राइट। डेटा सोर्स था हमारा एरे लिस्ट, जिसमें हमने क्या स्टोर करे थे, वर्ड स्टोर करे थे। उस वर्ड स्टोर को जो एरे लिस्ट की जिसमें हमारा सोर्स था वर्ड्स का, उसे कौन हैंडल कर रहा था? एरे अडेप्टर हैंडल कर रहा था, राइट। और एरे अडेप्टर बेसिकली क्या कर रहा था, जो हमारा डेटा सोर्स जो एरे लिस्ट था वर्ड्स की, वो फेच करके दे रहा था एरे अडेप्टर, किसमें, जो हमारा लिस्ट व्यू था। तो ऐसे ही गाइस अगर जब हम उसमें आएंगे किसमें, अब हमें कर्सर का वो दिखाना है, क्योंकि गाइस ये क्या था, एक लिस्ट शो करनी थी, राइट। अब हमें क्या शो करनी है गाइस, डेटा सोर्स दिखाना है, वो किसका था, वर्ड्स का, एरे लिस्ट का सोर्स था। और अब हमारा जो डेटा सोर्स है गाइस वो किस टाइप का है, टेबल टाइप का है। तो मतलब टेबल किसके थ्रू करते हैं हम, कर्सर के थ्रू करते हैं। तो यहाँ पे जब एरे लिस्ट के फॉर्म में हम वर्ड स्टोर कर रहे थे तो उसका क्या था, एरे अडेप्टर था। मतलब अडेप्टर सेम रहेगा गाइस, उसके साथ जो एसोसिएट करेगा वर्ड टाइप वो चेंज होगा। तो ऐसे ही यहाँ पे जो हमारा डेटा सोर्स है, जहाँ पे हमारा डेटा स्टोर हो रहा है, वो किस टाइप का है, टेबल टाइप का है। और टेबल टाइप को कौन हैंडल करता है, कर्सर। तो यहाँ पे जब एरे अडेप्टर था तो यहाँ पे क्या होगा, कर्सर अडेप्टर होगा गाइस, जो क्या करेगा, हैंडल करेगा डेटा को फेच करने के लिए। बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस है, कोई ऐसी मेजर कोई इशू नहीं है यहाँ पे। जो हमारा एरे अडेप्टर है वो एरे लिस्ट को हैंडल कर रहा था, और जब हमारी टेबल पे आए तो कर्सर हैंडल कर रहा है किसको, टेबल को। अब जो लिस्ट व्यू पे उसे व्यू दिखाएगा, दिखाएगा अडेप्टर ही, लेकिन अब कौन सा दिखाएगा, कर्सर अडेप्टर। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे भी क्या कर देंगे, एरे अडेप्टर कर देंगे।